फ्रेंड्स, इस वीडियो में बात करेंगे Allahabad high court junior assistant के stage-1 को अगर आप क्वालिफाई करना चाहते हैं तो आपको कितना स्कोर करना चाहिए जिससे आप सेफ हो जाएं stage-1 क्वालिफाई करके stage-2 में जाने के लिए। इससे ज़्यादा इम्पोर्टेंट बात यह है कि आप stage-1 सिर्फ क्वालिफाई ही ना करें, बल्कि stage-1 में इतने नंबर लाएं कि आप टाइपिंग में अगर 50 में 45 भी मारते हैं तब भी आपका सिलेक्शन हो जाए। तो इस विषय में बात करेंगे कि किस सेक्शन में आपको कितना स्कोर करना चाहिए ताकि आपका पेपर आसानी से निकल जाए और उसकी तैयारी आपको अभी से शुरू कर देनी चाहिए। तो आइए देखते हैं सेक्शन वाइज हमें कितनी मेहनत करने की ज़रूरत है। उससे पहले चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो। यहाँ Allahabad High court भर्ती से जुड़ी हुई किसी भी पोस्ट के लिए पूरी जानकारी फॉर्म भरने से ज्वाइनिंग तक की आपको मिल जाएगी। ऑलरेडी वीडियोस बहुत सारे बनाए गए हैं यहाँ। हिंदी की बात करें अगर, ठीक है, तो हिंदी में आपका जो स्कोर होगा वो 22 अप्रॉक्स होगा, इससे कम नहीं लाना है। बहुत ध्यान से एग्ज़ाम देना है कि हिंदी में आपको लीड करना है 22 नंबर तक। अब इसके बाद बात करेंगे जीएस की बात कर लेते हैं। जीएस में जो आपका स्कोर है वो 20 नंबर तक होना है, ठीक है। जीएस में आपका जो स्कोर है 20 माइनस 2 भी आपका चल जाएगा, 18 भी आप कर देते हैं जीएस में तब भी परेशान होने की बात नहीं है। जीएस पे बहुत ज़्यादा टाइम ख़राब करने की ज़रूरत नहीं है, रिवीजन कर लो बस। जो लोग पहले से तैयारी कर रहे हैं वो बस जीएस का एक बार रिवीजन कर लें और उसके बाद फिर इंग्लिश और मैथ फोकस करें, ठीक है। अब इसके बाद बात करेंगे इंग्लिश। इंग्लिश में मेरा मानना है कि आपका स्कोर जो होगा, आप अगर, आपकी इंग्लिश सही है, मैथ ख़राब है, तो आपको इंग्लिश में 20 प्लस 2, ठीक है, ऐसे स्कोर करना है। अगर आपकी इंग्लिश ठीक नहीं है, आपकी मैथ ठीक है, तो मैथ में आपको जो स्कोर करना है वो करना है 20 प्लस 2, ठीक है। तो ये आपका 20 20 तो ऑलरेडी था, हिंदी में मैंने पहले से 2 बढ़ा दिए, तो आपका जो स्कोर हो गया हो गया 82। अब आप अगर इंग्लिश अच्छी है तो 2 इंग्लिश में बढ़ा लीजिए, या फिर आपकी मैथ अच्छी है तो 2 मैथ में बढ़ा लीजिए 2 नंबर। यानी कि अगर आप जनरल कैटेगरी से आते हैं तो जनरल कैटेगरी से अगर आप आते हैं तो आपका जो टोटल स्कोर है वो 84 के समथिंग, इस स्ट्रेटजी से आपका जो टोटल स्कोर है वो 84 के समथिंग बन रहा है और यही सबसे सही स्कोर है, क्योंकि आप 84 यहाँ मारते हैं और 45 के अप्रॉक्स भी वहाँ मारते हैं जाके, तो भी आप पिछले साल की cut off को देखते हुए अपने आप को सेफ मानिए, ठीक है। पिछले साल की cut off जो 127 पॉइंट कुछ नंबर पे थी, तो 128 अगर भी अगर हम माने तो इस स्ट्रेटजी से कि आप चौरासी रिटर्न में लाते हैं और 45 टाइपिंग में आते हैं तब भी पास हो जाएँगे। वैसे टाइपिंग में आप 48 तक मार सकते हैं, ठीक है, 48 तक टाइपिंग में आ जाते हैं, लेकिन मैं मानता हूँ कोई गड़बड़ी हुई आपसे, तो आप रिटर्न में 84 का अप्रॉक्स स्कोर करके चलें। अब बात रही केवल क्वालिफाई करने की, तो जो जनरल कैटेगरी का बच्चा है वो 76 नंबर तक stage-1 क्वालिफाई कर जाएगा। ओबीसी की बात करें तो 74 नंबर तक और ईडब्ल्यूएस भी 74 नंबर तक प्री क्वालिफाई कर जाएँगे, ठीक है। इसके अलावा एससी कैंडिडेट की बात करें तो 68 तक अपने को मान के चले, 68 या उससे कम भी रह सकता है। और एसटी की बात करें तो अपने आप को 62 पर मान के चलें कि stage-2 में आपको जाने को मिल जाएगा। इसके अलावा देखते हैं फीमेल कैंडिडेट्स की बात करें, फीमेल का जो हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन है पिछली बार देखने को नहीं मिला था, लेकिन फीमेल्स का रिजर्वेशन भी तो होता है, 20% केवल फीमेल रिजर्वेशन होता है। तो फीमेल्स का भी अगर मैं बात करूं तो 68 के आसपास जो फीमेल्स हैं वो अपने आप को 68 प्लस वाली अपने आप को सेफ मान के चलें, ठीक है। लेकिन मैं एक बार फिर से सबसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, आप किसी भी कैटेगरी से आते हैं आपका जो टारगेट है वो 80 प्लस होना चाहिए, ठीक है। किसी भी कैटेगरी से आप आते हैं आपका टारगेट 80 प्लस होना चाहिए। ऐसा नहीं कि मैं एससी कैटेगरी से हूँ मैं कम की तैयारी करूँ, तैयारी आप बेहतर करिए, ठीक है। तैयारी बेहतर करेंगे तभी नंबर बेहतर आएँगे। अगर आप तैयारी 70 नंबर के कर रहे हैं और आप 60 नंबर ला पा रहे हैं तो फिर आपको किसी भी कैटेगरी में हो तो आप वैसे ही फंस जाते हैं अपनी कट ऑफ में। इसलिए जो जनरल का बच्चा है वो जनरल की कट ऑफ से 2 नंबर पीछे रह जाता है, ओबीसी वाला ओबीसी की कट ऑफ से 2 नंबर पीछे और एससी वाला एससी कट ऑफ से 2 नंबर पीछे रह जाता है। इसकी वजह क्या है, सब अपनी अपनी कैटेगरी की तैयारी कर रहे हैं। अगर ये सारे भाई सारे भाई जनरल की तैयारी कर रहे होते तो ये केवल जनरल वाले का फेल होना तो मुझे समझ में आई थी बात, लेकिन बाकी नीचे वाले फेल ही ना होते फिर वो तो जन, जब जनरल की कट ऑफ के पास आप पहुंच रहे हैं, तैयारी इतनी अच्छी है, तो फिर आपके फेल होने की क्या वजह हो सकती है। इसका मतलब आपने तैयारी अपनी कट ऑफ की करी है कि मैं एससी की हूँ, मैं एसटी का हूँ, मैं इसकी तैयारी करूँगा, इसकी कट ऑफ बीट करूँगा। तो सभी से एक बार फिर से कहता चल रहा हूँ कि 80 प्लस की तैयारी करिए। अगर जनरल कैटेगरी बात करें तो जनरल कैटेगरी कैंडिडेट 76 नंबर के आसपास ला के प्री क्वालिफाई कर जाएगा। बाकी लोग इस अपने आप को इससे नीचे ही रखें, 76 से नीचे 74, 70 और 65 तक अपने आप को अलग-अलग कैटेगरी जैसी आपकी हैं आप सेफ मान के चलें। इतना स्कोर करना कोई बड़ी बात नहीं होती है। अगर किसी का कट ऑफ 60 और 65 नंबर जा रही है, पीएच कोटे में है आप, एसटी कोटे में हैं, तो आप जानते हैं हिंदी में 20 नंबर आप आराम से कर लेंगे और बाकी में 15-15 भी आप आराम से कर लेंगे, तब भी आपको कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। बस जनरल, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस इन लोगों पर ज़्यादा नज़र रहती है, ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत रहती है इन्हें। हालांकि एससी की कट ऑफ भी ज़्यादा पीछे नहीं जाएगी इस भर्ती में, बहुत ज़्यादा अंतर नहीं रहेगा, तो एससी वाले भी मेहनत करके चलें।
आप पहले से मेरे चैनल के सदस्य हैं तो वीडियो लाइक करके जाइएगा, चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि इस भर्ती से जुड़ी हर एक बात, आपका मेडिकल document verification और आपकी ज्वाइनिंग, ज्वाइनिंग के समय जो दिक्कतें हैं, ज्वाइनिंग के बाद छुट्टियां कैसे मिलती हैं, वेतन कैसे मिलता है, सारी जानकारी आपकी जो है इस चैनल पे अपलोड की जा चुकी है। तो चैनल के सदस्य बने और चैनल पे जितने भी काम के वीडियो हैं उन्हें देखें, और जो वीडियो नहीं बने हैं वो आपकी कमेंट के बाद में बना देता हूं। अगर आपको कोई प्रॉब्लम है आप कमेंट करते हैं, कोई सीरियस मुद्दा है तो मैं इस पर नया वीडियो ज़रूर लेके आता हूँ। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद ये वीडियो देखने के लिए इतना।